आज घूमेंगे मनाली सिर्फ पांच उनेट में और इस वीडियो को देखने के बाद आप मनाली आराम से घूम लेंगे मनाली पड़ता है हिमाचल प्रदेश में और मनाली कुल्लू डिस्ट्रिक्ट के अंडर में आता है मनाली का इतिहास बहुत पुराना है और माना जाता है कि समुद्र मनथन के बाद मनु रिशी ने मनाली में अपने निवास की स्थापना की और इन ही के नाम पर यहां का नाम मनाली पड़ा मनाली दो शबदों से मिलकर बना है मनु और आल्य, मतलब मनु का घर जो बाद में मनाली के नाम से जाना जाने लगा मनाली में दो बिजनस सेक्टर में सबसे ज़ादा लोग जुड़े हैं पहला टूरिजम और दूसरा एपल का प्रोडेक्शन मनाली में आने वाले ज़ादातर टूरिस्ट इसी आस में आते हैं कि उन्हें यहां बर्फ देखने को मिलेगी और मनाली उन्हें कभी निराश नहीं करता क्योंकि विंटर में तो मनाली में ही बर्फ मिल जाती है जबकि गर्मी में मनाली से 50 किलोमेटर दूर रोतांग पास में बर्फ देखने को मिलती है और इसी वज़े से मनाली पूरे साल टूरिस्ट की फेवरेट डेस्टनेशन बनी रहती है मनाली में घूमने के लिए कई प्लेसिज हैं जिन में सबसे पहला नाम आता है सोलांग वैली का जहां विंटर में बर्फ देखने लायक होती है और यहां पर कई सारी स्नो एक्टिविटी भी की जाती है सोलांग वैली मनाली से लगबग 13 किलोमेटर की दूरी पर है इसी तरह यहां मनाली में हिडिमबा देवी टेंपल भी काफी मशूर है और जादतर तूरिस्ट अपनी मनाली की यात्रा की शुरुआत यहीं से करते हैं और इस मंदर का निर्मार कुल्लू के राजा बहादूर सिंग ने 1530 इस्ष्वी में करवाया था यहां पर होटल 1000-1500 रुपए में एवरेज होटल मिल जाते हैं और दिल्ली से मनाली पहुँचने में लगबग 14-16 घंटे लग जाते हैं और आने का साधन केवल बस ही है और बस से आपको 1200-2000 रुपए पर परसन एक साइट के देने पढ़ सकते हैं आप चाहें तो बाइकार भी यहां पर आ सकते हैं मनाली में मार्केट की बात करें तो यहां की मॉल रोड टूरिस्ट के बीच काफी फेमस है और हर कोई यहां से कुछ न कुछ जरूर शॉपिंग करता है और यहां के गरम कपड़े भी आपको काफी पसंद लाएंगे मनाली में बहुत सारे सेब के बगान भी है तो यहां पर अगर आप जून, जुलाई या अगस्त में जाएंगे तो आपको सेब के बगान में खूप सारे एपल, पेडों पर लदे हुए भी दिखाई देंगे मनाली के आसपास भी कुछ आउटडोर प्लेसेज हैं जिनमें मनीकरण गुर्द्वारा बहुत ही पॉपुलर है जहां 24 घंटे लंगर चलता रहता है और खास बात ये है कि यहां इतनी ठंड में भी एक गरम पानी का कुंड है और इसमें माननेता नुसार भक्त नहाते भी हैं और कुछ जगों पर ये इतना गरम है कि लोग चावल भी पकाते हैं मनीकरण से 4-5 किलोमेटर पहले ही पड़ता है कसोल और यहां पर टूरिस्ट प्रक्रती की गोद में बैठने के लिए आते हैं क्योंकि यहां पर रिवर साइट कैम्पिंग में रहना एक कभी न भूलने वाला अनुभव हो सकता है मनाली में बाइक या स्कूटी भी रेंट पर मिल जाती है और यहां घूमने के लिए जो प्लेसेज बताई है उनके अलावा क्लब हाउस, मनु टेमपल, व्यास नदी, जोगनी वाटरफॉल और नगगर के साथ आसपास बहुत सारी प्लेसेज हैं मनाली की ट्रिप में दो लोगों के लिए तीन से चार दिन का लगभग 12 से 13 हजार रुपे का खर्चा आ सकता है और यहां अच्छी स्नो देखनी है या स्नो फॉल देखना है तो जैनुरी डस टाइम है पुल मिलाकर मनाली एक हनीमून डेस्टनेशन के रूप में फेमस है पर आप यहां फ्रेंड, फैमिली या किसी के साथ भी एक यादगार छुटियां मना सकते हैं तो ऐसे ही वीडियो के लिए आप मेरे फेस्बूक पेज को फॉलो करना ना भूले